सर्दी चुखाम या फिर हम सफर कर रहे हैं हाई फीबर से तब ही अगर आप गिलोर का बना के आप पीएंगे ना तब आपको पता चलेगा कि यह कितना एफेक्टिव होता है मतलब हमारा आयुरवेदा कितनी इफेक्टिव चीजें बता के गया है हमें तो बस इसे बनाने के इसले हमने पैन रखना है और पैन में हमने मिलमा चार से पांच ग्लास तक पानी डाला तक मैरा ग्लास बहुत बढ़ा थाली इताव स त दो चाह 돼दा यह पानी डाला था और फिर हमने फ ess 01 crin also with cat dow लेकिन आप थोड़ी कोशिश करेंगे तो यह आप से कोटा जाएगी और अगर थोड़ी बहुत अच्छे से नहीं भी कोटाती है तब भी कोई दिक्कत नहीं आप इसको थोड़ा कूट लेज़े और उसके बाद इसमें पानी में डाल दीजे और गैस का फ्लीम हाई कर दीजे और फिर साइड में हमने थोड़ा सा काली मिर्च अगर आप चाहते तो आप इस वक डाल के इसमें कूट सकते हैं लेकिन हमने लॉंग और ये तुलसी के पत्ते हमने कूट के इसमें एट कर दियें चुकि कोहरा बहुत पढ़ रहा तो तुलसी थोड़ी सी ब्लैकिस ब्लैकि चीज की क्या qualities होती हैं में बताने के जरुरत नहीं है मतलब यह आप सब को ही पता होगा मतलब जो काड़ा के लिए search out करने आया होगा उसे तो पता ही होगा फिर हमने इसमें थोड़ा सा गुर डाला है चुकि यह मतलब की गिलोज होता है यह थोड़ा सा कड़वा होता है त बहुत इसका जब अर्ग उतर जाता है पानी में तब हमने इसे पीना होता है तो यह मैंने 10 से 15 मिट के लिए इसे साइड में ही रख दिया था और फिर मैं दूसरे साइड बना रही थी पोहे का चीला जो कि बहुत अमेजिंग होता है और अगर आप में से किसी को भी यह और थोड़ा सा डिफरेंट भी था जो कि क्या कहते हैं मैंने इसमें सबजियों को एड नहीं किया है से उपर से गानिश करके किया है मतलब बहुत अमेजिंग था आप सीखना चाहते है तो मैं पक्का बता हूँगी और फिर तब से हमारा 10-15 मिट हो गया था फिर हमारा यह क चान लेना है मतलब इसको हमने अच्छे से चान लिया है और चानने के बाद आप चाहें तो इसे कैटल में पूरे दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं मतलब इसमें कोई ऐसा निकोटिन काफेडिन जैसी चीज़े हैं तो यह हमें कुछ नुकसान नहीं करेगा और फिर हमने सर्फ कर लेना है और जरूर पीना है मैं क्या करती थी पहले मैं सबके सामने ले तू लेती थी फिर उसके बाद जाके बेसिन में डाल दी थी लेकिन अब मुझे पता चला है कि यह सब नहीं करना चाहिए बाई प्लीज आपको ऐसा ना करें इसे पीए और यह बहुत एफेक